और दोस्तों कैसे हो यार सारे, मैं आप सभी को welcome करता हूँ आप सभी के favourite YouTube channel JR college में। दोस्तों मेरा नाम है गौरव मुंद्रा और मैं 11th and 12th के बच्चों को एसपी एंड ओसीएम ये लेक्चर्स प्रोवाइड करता हूँ। तो कैसे हो यार आप सभी, पहले do let me know in the comment section क्या हाल चाल है आप सभी के। दोस्तों मैं बता दूं, हम ओसीएम का 11th का ये लेक्चर चल रहा है, ठीक है भाई, और उसमें भी introduction of commerce and business का लेक्चर नंबर सेकंड है। तो दोस्त अगर आपने लेक्चर नंबर वन नहीं देखा है तो प्लीज पहले जाकर ना लेक्चर नंबर वन देखना, उसके बाद ही आप इस लेक्चर पे जंप करना, ठीक है दोस्तों। अब तक हमने इस लेसन में, इस टॉपिक में, इस पूरे चैप्टर के हमने ये समझा कि इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होता है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होता है, फिर हमने समझा एक बिजनेस क्या होता है, उसके हमने फीचर्स देखे, और अब बारी है पता है किसकी, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट क्या होता है समझने की, आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगा, बिल्कुल टेंशन ना लो, ठीक है दोस्तों। हम स्टार्ट करते हैं बस, लेकिन do make sure कि आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया है, आपने चैनल को सब्सक्राइब किया कि नहीं एक बार प्लीज चेक कर लेना, ठीक है। हम बहुत जल्द इधर भी हमें एक बड़ी फैमिली बनानी है यार, JR Tutorials जितनी ही फैमिली यहाँ पे हमें टच करनी है जल्दी से जल्दी, ठीक है। और ये होगा सिर्फ और सिर्फ आपके प्यार के इस पे ही, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। बाकी दोस्तों ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, लेक्चर नंबर वन के बाद काफ़ी बच्चों ने प्यार दिखाया वहाँ पर, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। और ऐसा ही प्यार मैं चाहूँगा आप हमारे, हम दोनों की पूरी जर्नी तक हमें अब वही प्यार को मेंटेन करना है, ठीक है भाई। साथ में बढ़ेंगे, साथ में आगे बढ़ेंगे, साथ में ओसीएम में 90 प्लस लेके आएंगे, ये मेरी गारंटी है। चलेगा पक्का? स्टार्ट करें भाई आज का लेक्चर। जितने भी फॉर्मेलिटीज है लाइक करने का, शेयर करने का, सब्सक्राइब करने का, I hope आप वो बिना भूले कर लेते हो हर बार, ठीक है। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी, जो भी अब तक मुझसे कनेक्ट नहीं हुआ है यहाँ पे कर सकता है, और जिसका इंस्टाग्राम नहीं है कोई बात नहीं, it's well and good, आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी मेंशन कर सकते हो, ठीक है। चलो भाई स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज हम सीखने वाले हैं कि यार एक प्रोफेशन क्या होता है और एक एम्प्लॉयमेंट क्या होता है। Let's start with the topic profession. आपके बुक में ना इसका डेफिनेशन बहुत अच्छा दिया हुआ है, आइए समझते हैं उसको पहले। ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक बोला तो जो एक ऐसा काम जो पैसा रिलेटेड है, जो पैसा जनरेट कर सकता है, जो मॉनेटरी टर्म के साथ कनेक्टेड है, हम उसे इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं। बिल्कुल, तो ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी कि प्रोफेशन से आप कुछ पैसे कमा सकते हो, पहली बात तो समझिए मैं। चलिए आगे देखते हैं। अंडर पर्सन यूजेस his, देखिए स्टार्ट से वापस, ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है under which person uses his educational knowledge. ये एक ऐसा काम है जिसमें इंसान अपना एजुकेशनल नॉलेज यूज करता है एंड साथ ही साथ उसका एक स्किल अप्लाई करता है, वो ये इस्तेमाल करके सर्विस प्रोवाइड करता है, इसे प्रोफेशन कहते हैं। और जब वो ये चीज करता है ना, उसको पैसे मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल समझो अपने कॉमर्स के three diamond C A, C S, C M A. दोस्तों ये एक प्रोफेशनल कोर्स है, इसे एक प्रोफेशन कहते हैं।
अब दोस्तों एजुकेशन के मामले में ये लोग बहुत स्मार्ट है। जो सीए है उसने सीए का कोर्स करके एकदम भाई उस चीज़ में एक्सपर्ट हो चुका है। जो सीएस है सीएस का कोर्स, सीएमए सीएमए का कोर्स, अगर कोई लॉयर है तो वो एलएलबी का कोर्स करके या फर्दर डिग्रीज उसने अगर कुछ अचीव किया हो और उसके पास लॉयर एज ए एक्ट करने का, एडवोकेट एक्ट करने का वो लाइसेंस मिल चुका है from bar council of India. अगर कोई डॉक्टर है तो उसने पूरी एजुकेशनल कोर्स कंप्लीट करी है, ट्रेनिंग कंप्लीट करी है। ये सारे लोग पता है क्या दोस्तों प्रोफेशन में आते हैं। कभी ऐसा सोचा है क्यों? देखो ये लोग क्या करते हैं ना, अपना एजुकेशनल नॉलेज इस्तेमाल कर रहे हैं, एजुकेशनल नॉलेज इस्तेमाल किया एंड वो स्किल इस्तेमाल किया जो दोस्तों ये लोग ट्रेनिंग में सीखते हैं। अगर एक डॉक्टर, ठीक है, एक डॉक्टर उसके पास एक हार्ट ऑपरेशन का कोई पेशेंट आता है, वो डॉक्टर एजुकेशनल पर्पस पे तो बहुत टैलेंटेड, उसको रैंक वन आया था, लेकिन भाई उसने पता है क्या, उसने ट्रेनिंग के वक्त कुछ सीखा ही नहीं, उसके पास स्किल नहीं है। ऑपरेशन हार्ट का करना था, लीवर बाहर निकाल दिया और लीवर का कर दिया, लीवर भाई बढ़िया जिंदा हो गया इंसान। उसको ऐसा लगा कि लीवर में दिक्कत थी ना, लेकिन उसने लीवर की जगह हार्ट में ऑपरेशन कर दिया और वो अंकल जो थे या वो आंटी जो थी आ, नहीं रही। क्योंकि अब ये जो नेग्लिजेंस हुआ ये उस डॉक्टर की वजह से हुआ। भले ही वो एकेडमिकली टॉप नंबर वन पे था भाई, एजुकेशनली वो टॉप नंबर वन डॉक्टर था, लेकिन उसके जो स्किल थे ना वो लैक करते थे और उसके लैक करने के चक्कर में वो इंसान की आज जो भी वो इंसान हो, एग्जाम्पल में हमारे एक्स वाई जी उसका नाम था, उसकी डेथ हो चुकी है। तो ऐसा ही दोस्तों अगर कोई एक सीए होता है वो फाइनेंस का गाइडेंस देता है, ठीक है, वो टैक्स बचा है कैसे बचा है, सीए में भी इस पर गाइडेंस दे सकता है, तो वो ये कंसल्ट करता है कि आपको टैक्स बचाना आप ऐसे कर सकते हो। सीएस भी काफ़ी है जो इस फील्ड में एक्सपर्ट है, वो काम करते है इस फील्ड में, वो अपना गाइडेंस देते हैं कि आप ऐसे कर सकते हो। अब वो पूछेगा आपको कैसे पता, एक सीए को कोई आप पूछते हो वो टैक्स का गाइडेंस दे रहा है, वो पूछे, आप उसको बोलते हो कि आपको कैसे पता टैक्स ऐसे ही बचेगा, गिव मी एनी फाइव रीजंस कि आपको कैसे पता है। वो आपको पता है क्या, फाइव रीजंस तो नहीं लेकिन फाइव डंडे देगा और साथ ही साथ अपना सर्टिफिकेट दिखाएगा, देख भाई जो मैं सीए हूँ, सीएस हूँ, सीएमए हूँ या इंजीनियर जो भी हूँ मैं, ये उसका सर्टिफिकेट है, मेरे पास एजुकेशनल नॉलेज है, मेरे पास स्किल्स है, तभी मैं तुझे ज्ञान दे रहा हूँ, लेना है तो ले, वरना आप जा सकते हो किसी और सीए के पास या और किसी भी इंसान के पास जिससे वो इस फील्ड में काम करता हो। तो कुछ इस तरह से होता है दोस्तों profession. And along with that engineers भी एक प्रोफेशनल कोर्स है दोस्तों। टीचर्स, अब टीचर को भी एक प्रोफेशन कहते हैं। अब मैं एज ए टीचर यहाँ पे आपके सामने हूँ दोस्तों, क्या मैं अपनी नॉलेज का इस्तेमाल कर रहा हूँ? बिल्कुल कर रहा हूँ। एजुकेशनल नॉलेज, स्पेशल स्किल। अब स्किल देखो यार, हर टीचर ना बहुत टैलेंटेड है, ठीक है, हर टीचर, चाहे वो मेरा कॉम्पिटिटर हो, चाहे वो मेरा कॉम्पिटिटर नहीं है, वो अगर एक टीचर है तो वो बहुत ही आ, मैं उसको बहुत रेस्पेक्ट करता हूँ। स्किल सबकी अलग अलग होते हैं, किसी किसी का तरीका अलग है, कोई ऑनलाइन नहीं समझा पाता तो कोई ऑफलाइन एकदम किंग है। सब टीचर्स का अपना अपना तरीका होता है और वो सारे टीचर अगर वो पढ़ाने की किसी को क्षमता रखते हैं तो मैं ये समझता हूँ उनके पास नॉलेज तो होगा ही। तो एक टीचर भी दोस्तों एक प्रोफेशन में आता है।
और ये काम मैं फ्री में कर रहा हूँ क्या? नहीं, तुम लोग को तो फ्री में ही है, तुम लोग कोई भी कोर्स परचेज नहीं कर रहे हो, अपनी अलग बात है। लेकिन एक टीचर और स्टूडेंट जब तुम कॉलेज में जाते हो तो वो टीचर आपके सामने जब वो पढ़ाने आते हैं उनको उस चीज़ की सैलरी मिलती है, तो वो प्रोफेशन में, ठीक है। चलेगा यहाँ पे एग्जाम्पल देख लो, doctor, lawyer, C S, C S, C M A, engineer, teacher etcetera. तो दोस्तों एक बिजनेस और प्रोफेशन में डिफरेंस है, जो डिफरेंस हमें आज देखने को मिला। चलो भाई नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि what do you mean by profession, ऐसा explain profession along with it features for four marks या जितने भी मार्क्स डिपेंड करता है, ठीक है। चले मेरे भाई आगे, समझ में आ रहा है ना गारंटी। चलो फीचर्स, मेरा एम क्या है? मेरा एम है मैं जो भी प्रोफेशन कर रहा हूं, अगर मैं लॉयर हूं, अगर मैं टीचर हूं, अगर मैं एडवोकेट हूं, C S, C S, C M, doctor, जो भी हूं मैं, मेरा एम है मैं अपने एजुकेशनल कोर्स को, एजुकेशनल नॉलेज एंड स्किल को सही जगह से अप्लाई करूं एंड सही जगह पे ही उसे इस्तेमाल करके वो सर्विस प्रोवाइड कर सकूं। ये मेरा अल्टीमेट एम है। ये सारे प्रोफेशंस का यही एम होता है। चलिए ठीक है, क्वालिफिकेशन और एम में दोस्तों आप अपने मन से भी लिख सकते हो, चिल करो। उसके बाद क्या है क्वालिफिकेशन। अगर कोई डॉक्टर है तो उसके पास एमबीबीएस की डिग्री एंड फर्दर डिग्रीज अगर वो डिपेंड करता है, एंड लाइसेंस उसके पास हो, उसने इंटर्नशिप कंप्लीट कर रखी हो। कोई सीए, उसने सीए के सारे लेवल्स क्लियर कर रखे हो, साथ में आर्टिकलशिप कर रखा हो। एक सीएस सारे प्रोफेशनल लेवल्स क्लियर कर रखे हो, उसने तीन लेवल होते हैं, फिर साथ में ट्रेनिंग भी कंप्लीट कर रखा हो। सेम गोज फॉर सीए में। तो ये दोस्तों मेरी क्वालिफिकेशन है। साथ ही साथ मेरे पास मेंबरशिप है, अगर मैं सीए हूँ तो मेरे पास मेंबरशिप है आईसीएआई के पास से। अब जैसे दोस्तों आपको सभी को पता होगा मैं एक सीएस प्रोफेशनल स्टूडेंट हूँ, यानी कि मैं एक फाइनल लेवल में हूँ, थोड़े से फॉर्मेलिटीज़ यानी कि ट्रेनिंग एंड साथ ही साथ तीन सब्जेक्ट्स बचे। अब तीन सब्जेक्ट्स जब आप ये वीडियो देख रहे हो, रिजल्ट्स करीब है, तो क्या पता कुछ अच्छा हो जाए मेरे साथ और मैं एक सीएस के करीब और आ जाऊँ। तो दोस्तों क्वालिफिकेशन यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। मैं बनूंगा किसका मेंबर, आईसीएसआई का मेंबर बनूंगा। मैं फिलहाल उनका एक रजिस्ट्रेशन में तो हूँ, मैं मैं उनका एक स्टूडेंट हूँ फिलहाल। मेंबरशिप के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। चलिए फिनेंशियल रिटर्न, भाई मैं फ्री में कर रहा हूँ क्या? आज से मैं जब सीएस बन जाऊंगा या जब तुम लोग सीए बन जाओगे, कोई सीएस बनना चाहता है, सीएमए, लॉयर, ठीक है, एडवोकेट बनना चाहते हो, डॉक्टर, डॉक्टर तो फिलहाल तुम नहीं बनोगे इस वीडियो को देख रहे हो तो, लेकिन तुम्हारे पेरेंट्स या आपके सिबलिंग्स या आपके कजिन्स फ्री में कर रहे हैं क्या वो लोग? आप चाहते हो ना कि मैं, मैंने अब टीचर बनने के लिए भी, मैं आज टीचर हूँ तो मैं टीचर बाय चॉइस नहीं हूँ, मैंने फिलहाल बहुत सारी चीज़ें की एंड अलॉन्ग विद टीचर मैं कंपनी सेक्रेटरी भी हूँ, अभी हूँ नहीं बट होने वाला हूँ ना। मेरा अल्टीमेट तो वही था, टीचिंग तो मेरा एक हॉबी है, एक मेरा पैशन है, मेरे को अच्छा लगता है ये चीज़, इसलिए मैं कर रहा हूँ। लेकिन हम जब खर्चा करते हैं, हम हमारा एजुकेशन का यही एम है ना भाई, मैं जब कुछ आगे जाके बनूंगा तो उसको चीज़ से रिटर्न हो मेरे पास, खाली हाथ ना बैठो भाई, मेरे हाथ में जॉब हो, हमारा अल्टीमेट गोल तो यही होता है ना वैसे। तो फाइनेंशियल रिटर्न होना चाहिए और C S, C S C सारे जो प्रोफेशन है ना, इसमें बहुत पैसा है। ये इन शॉर्ट ये कहना चाहता है भाई, तुम अपनी ज़िंदगी आराम से जी सकते हो, फाइनेंशियल रिटर्न।
कैपिटल, कैपिटल यहाँ पे आप कह सकते हो एक प्रोफेशन स्टार्ट करने के लिए ना तुम्हें इनिशियल एक्सपेंडिचर लगता है, इनिशियल एक्सपेंसेस लगता है। अगर आप अपना क्लिनिक खोलना चाहते हो तो आपके क्लिनिक का खर्चा, आपके एजुकेशन का खर्चा एक्सपेंसेस में आ जाएगा, कैपिटल में आ जाएगा आई मीन, ठीक है। चलो अब देखो ये दोस्तों, ये पॉइंट्स आप अपने मन से लिख सकते हो, मैं जो समझा रहा हूँ, मैं जो बता रहा हूँ ना आपको, आप इसको समझने की कोशिश करो। उसके बाद एम आप अपने मन से लिखो, जो टेक्स्ट बुक में लिखा है उससे रिलेटेड लिखो, चलेगा, मार्क्स मिलेगा। अपनी इंग्लिश में लिखो, अपने लैंग्वेज में लिखो, फ्रेम करने की कोशिश करो अभी से। चलो फिर क्या है, रजिस्ट्रेशन एंड मेंबरशिप। अगर दोस्तों आपको ना कि कोई बच्चा उसको सीए देने का है, उसको सीए बनने का है, तो सीए फाउंडेशन देना पड़ता है। कोई बच्चा है उसको सीएस देने का है तो सी सेट देना पड़ता है। कोई अपना सीएमए वाला है तो उसको सीएमए फाउंडेशन देना पड़ता है, ठीक है। और ये एग्जाम्स देने के लिए ना पहले आपको as a student, as a student register करवाना पड़ता है अपने आप को। आप कल रात में उठ के मम्मी कल फाउंडेशन का एग्जाम है, सोच रहा हूँ जाके बैठ जाता हूँ, ऐसे नहीं होता है भाई। आपको ना आईसीएआई पे अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा एज अ स्टूडेंट, आपको फाउंडेशन की फीस भरनी पड़ेगी, एग्जाम फीस भरनी पड़ेगी, and same goes for other professions, professional exams as well. तो इस तरह से आपको पहले अपने आप को रजिस्टर करना पड़ता है। और जब आप एक एक करके सारे एग्जाम्स क्लियर कर दिए, आप एक एक करके आपने अपनी आर्टिकलशिप भी कंप्लीट कर ली, तभी आपको मिलता है मेंबरशिप लाइसेंस, और तभी ही आपके नाम के आगे सीए लगता है, नाम के आगे सीएस लगता है, नाम के आगे सीएमए लगता है। फिलहाल मेरे नाम के आगे सीएस नहीं लगेगा क्योंकि मेरी आर्टिकलशिप पीरियड बचा है। जब मेरी आर्टिकलशिप कंप्लीट हो जाएगी सीएस गौरव मुंद्रा, तो टाइम है। चलो अब क्या है, नॉन ट्रांसफरेबिलिटी। दोस्तों जब मैं सीएस आईसीएसआई का जब मैं मेंबर बनूंगा, आई होप वन डे, तो दोस्तों मेंबर मैं बना हूं, मेरे पापा बोलते हैं कि यार मुझे ना सीएस का काम बढ़िया मस्त लग रहा है यार। तो अब जैसे मेरा बच्चा बन चुका है सी एस, है ना, मेरे पापा उनका नाम हरिप्रकाश। अब भाई मेरे पापा जो है वो बन चुके हैं, मतलब पापा मेरे कहते हैं सबको, अरे भाई पता है तेरे को मेरा बेटा सीएस बन चुका है, ले भाई पेड़ा खा, आज से सीएस हरिप्रकाश। एक सेकेंड अंकल, एक सेकेंड, सीएस बना आपका बेटा, आप कैसे लगा रहे हो ना, सॉरी अंकल ऐसा नहीं होता। आपका, आपको पर्टिकुलरली, आपको एज ए इन पर्सन आपको वो रोल, वो काम, वो एजुकेशन कंप्लीट करनी पड़ेगी, नॉन ट्रांसफरेबल है। हाँ मानता हूँ आपका बच्चा बना, लेकिन आप नहीं बन गए। अब फॉर एग्जाम्पल एक होता है ना कुछ पेरेंट्स, अरे हमारा बच्चा सीए बन गया, हम एक सीए फैमिली हो गए। नहीं भाई, आप सीए फैमिली नहीं हो, आपका बच्चा ही सीए है, वही अपना नाम के आगे सीए लगा सकता है। वैसे नॉन ट्रांसफरेबिलिटी है, आप सीए हो तो आप ही सीए का काम कर सकते हो, कोई आपके बिहाफ में और कोई काम नहीं कर सकता। In short nature of work, अब देखो यार डॉक्टर है तो वो वही अपना जो भी उसका स्पेशलाइजेशन है वो उस काम में करेगा, सीए है तो जो भी सीए के जो फील्ड का वर्क होता है, वर्क एक्सपोजर होता है, वो काम करते हैं। सीएस का जो वर्क एक्सपोजर होगा वो काम करेंगे, सीएमए का वो, एलएलबी का जो लॉयर एडवोकेट है वो केस लड़ने पे अपनी लीगल अब कंसल्टेशन देगा, उसके बाद वो रिप्रेजेंट करेगा।
कोर्ट के सामने। तो ये सारे नेचर ऑफ वर्क होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ हमने हमारे प्यारे से टॉपिक प्रोफेशन को भी समझा। एंड I know ये ऐसा कुछ नहीं है जो आप पहली बार सीख रहे हो, ये बहुत आसान है। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आए, लेकिन फिर भी नहीं आया हो do let me know in the comment section. दोस्तों अब चलते हैं अगला टॉपिक, और ये तो इतना सिंपल टॉपिक है ना, तुम बोलो अरे वाह वाह क्या बात है, इतना ईजी है क्या ओसीएम? नहीं, इतना ईजी भी नहीं है, बट अभी तो स्टार्ट है ना। चलो अब देखो एम्प्लॉयमेंट, ये क्या है बाबू? ये है एक इकोनॉमिक एक्टिविटी। इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी कि भाई, यानी कि ऐसा एक्टिविटी जिसमें आप पैसे जनरेट कर रहे हो। क्या बात है, पैसा है, पैसा पैसा। चलिए इकोनॉमिक एक्टिविटी दोस्तों, इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी कि जिसमें आप पैसा जनरेट कर रहे हो। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। Economic activity in which people work for others. Employment यानी कि ऐसा चीज जिसमें लोग किसी और के लिए काम कर रहे हैं, बस हो गया। ऐसे एम्प्लॉयमेंट तब कहते हैं जब कोई इंसान किसी और के लिए काम करता है, फ्री में काम नहीं करता है, उसको उसकी सैलरी मिलती है, उसे हम एम्प्लॉयमेंट में कहते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल, किधर जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, अपना JR College या JR Tutorials का ओनर कौन है? राहुल भैया। राहुल भैया, क्या मैं JR Tutorials का ओनर हूँ? नहीं। क्या मैं JR College का ओनर हूँ? नहीं। लेकिन वो बात अलग है कि मैं यहाँ पे एज अ ओनर रह रहा हूँ, लेकिन मतलब ट्रीटमेंट वो बात नहीं है, एक्चुअल ओनरशिप की बात है। ठीक है, फिलहाल मेरे और राहुल सर के बीच में कैसा रिलेशनशिप है? एक एम्प्लॉयमेंट का रिलेशनशिप है। राहुल सर ने मुझे जॉब दिया है, मैं राहुल सर के यहाँ पे जॉब कर रहा हूँ, सैलरी मिलती नहीं मिलती बात की बात है हमारे केस में, लेकिन फिलहाल राहुल भैया एम्प्लॉयर, क्योंकि उन्होंने मुझे जॉब दी, आपका भाई एम्प्लॉय, क्योंकि मैंने वो जॉब को एक्सेप्ट करी, मैं एम्प्लॉय हूँ, जो जॉब देता है वो एम्प्लॉयर, जो जॉब करता है वो एम्प्लॉय, और इस रिलेशनशिप को एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। समझ में आया दोस्तों? एम्प्लॉयमेंट में आज से कुछ साल बाद तुम भी शायद काफ़ी बच्चे हैं जो होंगे वो एम्प्लॉयमेंट में जाएंगे। अच्छी बात है यार, आप जितने भी अब कंपनीज देखोगे उसके अंदर एम्प्लॉयज़ होते हैं। अब एम्प्लॉय बनना किसी का कुछ गलत है क्या? नहीं यार। एक बिजनेस का अलग फायदे है, एक एम्प्लॉयमेंट में रहने का अलग फायदा है। आपको लगता होगा कि यार नहीं सर मैं तो खुद का बिजनेस करूंगा, मैं नहीं चाहता मैं किसी के अंडर काम करूं। दोस्त इतना ईजी नहीं होता एक बिजनेस को एस्टेब्लिश करना। या एम्प्लॉयमेंट में कि नहीं सर एम्प्लॉयमेंट सही है, आ, कोई अपना ऊपर होएगा हेड उसकी बात मानते रहो। नहीं दोस्त, एम्प्लॉयमेंट में भी ईजी नहीं है। तो हर चीज़ का अपना प्रोस एंड कॉन्स है, डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, आपके कंफर्टेबिलिटी पे डिपेंड करता है कि आप किसी के अंडर काम कर सकते हो क्या, उधर का वर्क कल्चर कैसा है। अब जैसे यार सोचो यार, तुम लोग सोचो, मेरे को दो साल हो चुका है जेआर के फैमिली पे, अब मेरा ये थर्ड ईयर स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, थर्ड ईयर तुम्हारे बैच के साथ है मेरा। अब थर्ड ईयर मैं इतने साल इधर रुक क्यों गया? हम यूट्यूब पे देखते हैं काफ़ी एजुकेशन चैनल जो होंगे काफ़ी टीचर स्विच हो चुके हैं। मतलब एक आध एग्जाम्पल ले रहा हूँ, कोई भी टीचर स्विच हो गया, एक साल छः महीना एक बैच पढ़ा है चल दिया। ऐसा क्यों हो रहा है?
मे बी वर्क कल्चर अच्छा नहीं हो, या मे बी अच्छा, देखो सैलरी तो बात है ही, हर जगह है, जहाँ better work, better work exposure, better salary, बंदा स्विच करेगा। लेकिन कभी कभार ना सैलरी से ऊपर भी बहुत चीज़ें होती हैं, जिसे आप कह सकते हो कंफर्टेबिलिटी, जिसे आप कह सकते हो फ्लेक्सिबिलिटी, जिसे आप कह सकते हो एटमॉस्फेयर, ठीक है। वैसे शायद आप मेरी आज बात नहीं समझोगे, कुछ बच्चे समझ जाए, लेकिन जब आप खुद एम्प्लॉयमेंट में जाओगे ना, तो मैं बता रहा हूँ आज आपको क्लिक होएगा। टॉक्सिक वर्क कल्चर, लोग इसे अवॉइड करते हैं। मतलब आपका बॉयस, आपका बॉस आपको अननेसेसरी टास्क दे रहा है जो कंप्लीट नहीं हो सकता, उसे भी पता है, लेकिन वो आपको इसलिए दे रहा है सो दैट वो बाद में आपको चिल्ला सके। होता है toxic work culture, toxic work culture इसे कहते हैं। चलो, तो एम्प्लॉयमेंट में ये सब देखने को मिलता है। ये बाहर की बातें थे जो मैं आपको बताना चाहता था, टेक्स्ट बुक से रिलेटेड नहीं है, लिख के बता देना। इकोनॉमिक एक्टिविटी ये है एक economic activity, employer who offers the job, employee who accepts the job. ठीक है भाई, इतना आसान टॉपिक है, चलो आगे। ये भी इसमें दो मिनट लगेगा, टेंशन मत लो। फीचर्स क्या है इसका, एम है, मेरा एम होगा एज अ एम्प्लॉय, जो मेरा एम्प्लॉयर कहता है मैं भाई तेरी सारी बात मानूंगा, तेरे अगेंस्ट कुछ भी काम नहीं करूंगा, जब तक तू मुझसे काम सारा लीगली करा रहा है मैं सही सही काम करते रहूंगा, ऑनेस्टी के साथ करूंगा। क्वालिफिकेशन, भाई अगर मेरा एम्प्लॉयर सीए है और उसको एक सीए ही चाहिए एम्प्लॉयमेंट में, तो वो सीए वाला को ही पकड़ेगा ना। अब जैसे एक हॉस्पिटल है, एक हॉस्पिटल है जेआर हॉस्पिटल उसका नाम, जेआर हॉस्पिटल में वैकेंसी आई है डॉक्टर की, मैं एज अ सीएस या मैं as a teacher JR hospital में तुम्हारा भाई बनेगा डॉक्टर, हाँ, तो वो लोग मेरी क्वालिफिकेशन देखेंगे ना कि आपके पास डॉक्टर की डिग्री है, डॉक्टर का लाइसेंस, बोला नहीं सीएस का लाइसेंस है चलेगा क्या, मुझे डंडा मार के बाहर निकालेंगे वो लोग। जहाँ वैकेंसी आपके पास वो क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो आप नहीं कर सकते, सीधी बात। मॉनेटरी रिटर्न, अब मैं अगर एम्प्लॉयमेंट में हूँ तो मेरा जो एम्प्लॉयर है मैं वहाँ पे काम करूँ, वो मेक श्योर करे, तो इसके लिए वो मुझे एक उतना एडिकेट अमाउंट ऑफ सैलरी देगा जो हम लोग के बीच में म्यूचुअली डिसाइड होगा, ठीक है। वो अपने हिसाब से नहीं रख सकता या ये भी अपने हिसाब से कोट नहीं कर सकता। आपको मार्केट स्टैंडर्ड समझना है, बजट समझना है अगले का भी, बाकी सारी चीज़ें होती है, डिपेंड करता है person to person. Capital, capital इसमें आपका क्या ही कैपिटल लग रहा है, आप तो किसी के अंडर वर्क कर रहे हो, आपका ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, रिलोकेशन एक्सपेंसेस हो सकता है, आपकी एजुकेशन का जो खर्चा, बस वही, क्योंकि आप खुद से कैपिटल कुछ इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, आप किसी और के पास जाकर काम करोगे, भैया अपना क्या कैपिटल है फिर तो। रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन वगैरह होती है, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, रीड कर लेना टेक्स्ट बुक से ही, नॉट अ बिग डील, कुछ नहीं इतना। नॉन ट्रांसफरेबिलिटी क्या सी नहीं है, मतलब समझो ना, एक कंपनी है, समझो दोस्तों JR College पे आपका भाई पढ़ाता है, ठीक है, पढ़ाता है मैं, मेरा एक दोस्त है।
हाँ कैमरा के पीछे बच्चे, क्या नाम है आपका? ओमकार, ठीक है भाई। तो ओमकार भाई का इधर नाम लिख देते हैं अपन। ओमकार भाई मेरा बहुत ही खास मित्र है, एकदम ऐसा जिगरी है मेरा, ठीक है ओमकार भाई, पक्का दो साल साथ में दोगे अपना, ठीक है चलो। अपना ओमकार भाई जो है ना, अच्छा आगे भी साथ में रहोगे, thanks यार। अपना जो ओमकार भाई है ना, मेरा खास मित्र है, JR College पे मैं पढ़ाता हूँ टीचर। कल पता है ओमकार भाई सीधा JR College के ऑफिस पे आ गए, आज गौरव सर नहीं आ रहे, मैं पढ़ाऊंगा। चलो दोस्तों कैसे हो सारे, आज आपका भाई आ चुका है ओमकार गौरव सर के बिहाफ में। ऐसा नहीं चलेगा ना यार, एम्प्लॉयमेंट में कौन है? गौरव सर है। क्या गौरव सर अपने बिहाफ में किसी और को भेज सकते हैं? नहीं। जैसे मैंने बताया, क्या मैं अपने पेरेंट्स को भेज सकता हूँ? मेरे पापा भाई पता है बचपन में ना मेरे पापा मुझे साइंस एंड मैथ्स पढ़ाते थे, बहुत सही पढ़ाते थे, पापा ही पढ़ाते थे जब मैं बहुत छोटा था। चलो आज से JR Tutorials पर बच्चों को जो मैथ्स एंड साइंस का लेक्चर्स है ना, राहुल भैया नहीं मेरे पापा पढ़ाएंगे, नहीं चलेगा ना भाई ऐसा। नॉन ट्रांसफरेबिलिटी है भाई, गौरव सर को टास्क दिया है, वो टास्क वो ही कंप्लीट करेंगे, उनके बिहाफ में कोई और कंप्लीट नहीं करेगा। नेचर ऑफ वर्क, जैसे जैसे मुझे टास्क मिलेगा जो मेरे क्वालिफिकेशन में आता है, जितना मुझे पैसा मिले है, पैसे की तो बात ही नहीं भाई, एक बार आप एम्प्लॉयमेंट में आ गए तो काम करना ही पड़ेगा, लेकिन क्वालिफिकेशन अगर आपके पास, जैसे अब मैं सीएस हूँ, मुझे काम दिया डॉक्टर का, मैं करूंगा नहीं, मुझे काम दिया सीए का, मैं करूंगा नहीं, मुझे काम दिया सीएस का, क्या मैं करूंगा? बिल्कुल करूंगा, उसलिए तो आपको अपॉइंट करा है। लेकिन क्या मैं काम करूंगा सीएमए का? नहीं। लॉयर का काम करूंगा, मैं उसके साथ कम्युनिकेशन जरूर करूंगा, लेकिन उसका काम नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मेरा स्कोप नहीं है, मेरा फील्ड ऑफ वर्क नहीं है, मुझे आता भी नहीं होगा शायद। लेकिन हाँ सीएस का काम होगा, मेरे पास क्वालिफिकेशन है, मेरे पास एजुकेशनल स्किल एंड नॉलेज है, पक्का कर लूंगा भाई, टेंशन ना ले। तो इस तरह से नेचर ऑफ वर्क होता है। तो इसके साथ दोस्तों आपका लेक्चर नंबर सेकंड यहाँ पे ही एंड होता है। एंड इसी के साथ इस लेसन का ना हमने बहुत ही स्ट्रॉन्ग पार्ट कंप्लीट कर लिया है। लाइक like, हमने economic activity, non economic activity complete कर लिया, बिजनेस क्या होता है कंप्लीट कर लिया, प्रोफेशन कंप्लीट कर लिया, एम्प्लॉयमेंट कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब इसका जो नेक्स्ट लेक्चर होगा ना वो भी बहुत सिंपल सा है, बिल्कुल टेंशन ना, कवर अप हो जाएगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम समझेंगे कि प्रॉफिट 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 इतना कह रहा था ना भाई तो लेक्चर नंबर वन में, सच में इंपॉर्टेंट है, समझेंगे वो लेक्चर नंबर थर्ड में। एंड इसी के साथ दोस्तों लेक्चर नंबर टू को हम यहाँ पे एंड कर देना। I hope आपको सब कुछ समझ में आ चुका है ना। I hope आप मेरे साथ आपकी इलेवेंथ की जर्नी एंजॉय कर रहे हो एंड I hope आप मेरे साथ आपके ट्वेल्थ में भी बने रहो, ठीक है दोस्तों। मिलता आप सभी से अगली वीडियो में। कमेंट सेक्शन में प्लीज बताना आपको सब कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं, कैसा चल रहा है, please let me know in the comment section. And ये आपके प्यारे से दोस्त का इंस्टाग्राम आईडी है, तो अपने दोस्त को यहाँ पे जाके कनेक्ट करो, आओ बातचीत करते हैं, ठीक है। चलो फिर दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं एंड करता हूँ, मिलता हूँ आपसे लेक्चर नंबर थर्ड में। तब तक के लिए भाई पढ़ाई वढ़ाई करो, चलो एंड करता हूँ।